हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने चैनल अनीता जी का किचन में। दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं बिहारी स्टाइल मुर्गा। और बिहारी स्टाइल मुर्गा कैसे बनता है इसके लिए आपको वीडियो में पूरा एंड तक जुड़े रहना पड़ेगा। और पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आइए बनाते हैं बिहार का फेमस मुर्गा। तो देखिए, हम चिकन बनाने के लिए देसी चिकन बना रहे हैं। 2 टूसा हल्दी लिए हैं, 8-10 मिर्चा लिए हैं, धनिया साबुत 2 चम्मच, 1 इंच का अदरक, 1 चम्मच जीरा और लहसुन 2 गांठ। इन सभी चीज़ों को पीसना है हमें। तो सबसे पहले हम हल्दी कूट के पीस लेंगे, उसके बाद बारीक बारीक से सारा मसाला पीसेंगे। हल्दी को हम बिल्कुल बारीक पीसेंगे। मिर्ची के डंठल तोड़ लेंगे और धनिया और मिर्ची को बारीक पीस लेंगे। इसी तरीके से हम सभी मसालों को बारीक पीस के और एक कटोरे में उठा लेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारा मुर्गा भी हम धो के तैयार कर लिए हैं। ये गांव का मुर्गा है, बहुत टेस्टी बनता है। तो मैं मसाला पीस के आपको दिखाई ही, ये स्पेशल मसाला बिहार में बनाया जाता है ये मुर्गा बनाने के लिए। तो मुर्गा भात, मुर्गा लिट्टी बहुत फेमस है। जैसे कि मुर्गा लिट्टी हो गया, मुर्गा भात हो गया, बहुत फेमस है बिहार में। तो देखिए दोस्तों, ये तड़का में जाएगा 2 तेजपत्ता, 2 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची और ये 3-4 लौंग, थोड़ा सा जावित्री का फूल और 1 चम्मच से भी कम जीरा। और हम प्याज को देखिए इस तरीके से काट लिए हैं और हाथों से ऐसे मसल देंगे तो जल्दी भून जाएगा प्याज हमारा। ये देखिए खुला खुला हो गया और प्याज जल्दी भूनेगा। टमाटर एक ठो काटे हैं। तो बिहार का फेमस मुर्गा हम सरसों का तेल में बनाएंगे, क्योंकि सरसों का तेल में ही बनता है बिहार में। तेल डाल दिए हैं, अब इसमें डालेंगे ये तड़का। तड़का डाल दिए हैं और अब हम इसे भून लेंगे। तड़का को अच्छा से भूनिएगा। तो देखिए हमारा तड़का भून गया है। अब यहीं पे लगे हाथ हम प्याज डाल लेते हैं।
तो दोस्तों प्याज को हमें बिल्कुल लाल भूनना है। जितना अच्छा से प्याज भूनिएगा उतना मज़ेदार आपका मुर्गा यानी कि चिकन करी खाने में टेस्टी लगेगा। तो देखिए दोस्तों, लकड़ी पर जब बनता है कोई भी चीज़ तो बहुत टेस्टी बनता है, क्योंकि धीमी धीमी आंच लगता है। और देखिए कितना स्लो कुकिंग हो रहा है। ये देखिए प्याज बहुत अच्छा भुनेगा। तो प्याज लाल होने लगे तो यहीं पे मुर्गा डाल दीजिएगा। ये बिहार फेमस मुर्गा पूरा एंड तक देखिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। ये जो मुर्गा है ये बॉइल्ड मुर्गा है, ये बहुत टेस्टी बनता है। अब हम अच्छा से 5 से 7 मिनट तक भूनेंगे मुर्गा और प्याज को। देखिए चिकन को हम भून के एकदम लाल कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम मसाला डालेंगे। ढक्कन से ढक के हम मुर्गा को भून लिए हैं। देखिए अब इसमें हम डालेंगे पिसा हुआ मसाला, सब मसाला डाल देंगे। इसे हम इस तरीके से इसलिए करते हैं, दागते हैं कि जो नज़र गुजर लगा रहता है ख़त्म हो जाता है। ये हमारी सासू माँ का तरीका है। अब देखिए यहीं पे हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और जो टमाटर हम एक काटे हैं वो डाल देंगे। और ये जो मसाला वाला हमारा कटोरा है उसमें पानी इतना सा डाल के इस तरीके से खंगाल देंगे। और खंगालने के बाद आधा पानी डालेंगे, आधा रहने देंगे, बाद में डालेंगे। और देखिएगा कितना मज़ेदार बनेगा ये। देखिए आपको ऐसा चिकन भून के लाल करना है।
तो देख सकते हैं कितना मज़ेदार कलर हुआ है ये चिकन करी का। इस तरीके से आप बनाएं, खाएं और बताएं हमें कैसा बना आपका बिहारी मुर्गा। तो देखिए दोस्तों, अब इसमें पानी डालना है जितना आपको तरी बनाना हो। ये दो मैं अपने बेटा के खाने के लिए निकाल रही हूँ और बाकी मैं रस्सी डालूंगी, बाकी मैं तरी डालूंगी। अब इसमें पानी जितना डालना है डाल सकते हैं आप। आप क्या, आपको भी सूखा खाने का मन करे तो आप भी निकाल सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमारा चिकन करी बन के तैयार हो गया है और चूल्हा बंद हो गया है, लेकिन धीमी धीमी आंच पर पक के तैयार हो गया है। तो अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए कितना बेहतरीन इसका करी बना है और कलर तो लाजवाब है। ये देखिए, तो देख सकते हैं दोस्तों, है ना मस्त। तो आप भी बनाइए, खाइए।